रोजगार और युक्त भारत और बेरोजगार मुक्त भारत की शुरुआत करने के लिए फर्दबाद पहुंचे हर्याना के कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्ष अशोक तवर ने नगर निगम सबागार से बाइक रेली कर यातयात नियमों की धजिया सरयाम सडकों पर है फर्दबाद के निगम सबागार का जोहां पर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अपने कॉंग्रेसी कारेकरताओं के साथ बिना हेलमिट के ही फर्दबाद शहर में रेली निकालने बैठे इसमें अशोक तवर अकेले ऐसे व्यक्ति नहीं थे जिन्होंने कानून की धज रोजगार मुक्त भारत के अभिहान की शुरुआत फर्दबाद से ही की गई चूकि हर्याना के छे जिलों में जाका खत्म की जाएगी इस दौरान फर्दबाद से लगबग 50 से भी अधिक मोटरसाइकलों की रेली निकाल कर लोगों में जागरुकता देने का अभिहान वेसी नेताओं को एक नया नारा भी दिया जिसनों उन्होंने रोजगार युक्त और बेरोजगार मुक्त का नारा दिया आरेकरम आज से हमारे कुछ साथियों ने जो नॉन पॉलिटिकल साथी है और उन लोगों ने ये मुद्दा क्योंकि पूरे देश से जुड़ा है बेरोजगार इस देश के अंदर है उनकी आवाज को बुलंद करने के लिए ये एक मुहीम हमने राउल जी के नेत्रितों में शुरू करी है और हमें पूरा विश्वास है क्योंकि पहले चरण के अंदर ये छे जिलों के अंदर जाएगी चार जिलों में चार दिनों में ये यात्रा वहां पर पहुंचेगी अलग अलग कस्वों में क्योंकि ये एक बहुती मार्मिक और ऐसा मुद्दा है जिसमें करीवन साड़े आठ करोड पूरे देश की अगर हम बात करें तो शिक्षित बेरोजगार है ये बहुत बड़ी च तो मुझे याद है जिस दिन उन्होंने मना किया था उसी दिन मैं भी महाँ पर रियान इंटरनेशनल स्कूल में गया था गुरगाम गया था और उन्होंने ये बड़ी आपती जनक बात कही थी जो किसी चुने हुए परतिनीदी से जो जनता का परतिनीदी करते हैं उन से उ सच्छाई सामने आ रही है जिसको भारतिय जनता पार्टी के ये कहरे हैं कि नेता दबाना चाते थे अब कौन दबाना चाते थे उसका पूरा खुला सा मुख्यमंतरी करें उनके उपर कारवाई करें उन से उनकी जिम्मेदारी लेने का काम करें और जो प्रसाशनिक पुलि बुलिट की आवाज है कोई भी समाज की भावना अगर किसी उससे आत होती है चाहे वो कोई राजनीतिक दल उसको आत करे चाहे कोई डारेक्टर उसको आत करे और आज बंसाली जी ने जो किये काम किया है बहुत ही अनुचित है और उनको पब्लिक सेंटिमेंट के हिसाब से इस फिल्म को वापस लेना चीए मैंने बचाया है कि अलाउदिन खलजी के बारे में और बहुत पॉजिटिव चीज़े हैं जो उनको दिखानी है तो अगर उनको फैसिनेशन है अलाउदिन खलजी से तो वो दूसरी फिल्में बनाए उनका जो पूरे दुनिया में समराज्य फैलाने का था जो उन्होंने मिल्टरी के अंदर रिफॉर्म करें मंडियों के अंदर रिफॉर्म करें जो उन्होंने ये दाग और चेहरा जो आज पुलिस में और आर्मी में हम देखते हैं और जो पशों के उपर स्टेंप लगा कर करके फरजी वाड़ा जो उन्होंने रोकने का काम किया था इतियास में वो बहुत चीजे दिखाने की हैं क्यों किसी की भावना को आत करके हम जूटी वावाई और पॉब्लिसिटी लूटना चाहते हैं